पौधा से हमने स्टीविया का पौधा इसको मधुपत्रक बोलते हैं और आयरुवेद में भी इसका मधुपत्रक का प्रियोग आयरुवेद में बहुती अच्छे तरीके से किया जाता है खास करके मधु में के जो रोगी है जिनका के सुगर लेबल बहुत जादे उपर है सारी 300 हो गया सारी 300 सी भी क्रोस हो गया उनके लिए मधुपत्रक का जो प्रियोग है आयरुवेद में सुखा लिजिए आप कच्छा अगर ले सकते हैं तो कच्छा मत रस्टी व्याका पौधा को आप ऐसा निचोड़िए इसको लेके और इसका जो भी पार्ट से सुखान चीनी जो आप खाते हैं चीनी से आठ गुना जादे यह मीठा है लेकिन यह नैचुरल सुगर इसमें सुगर आपका जो टेवल सुगर के द्वारा आपका जो सुगर बढ़ गया है या खान पान की गलतादतों के करण या कुछ हार्मोनल प्राब्लम के करण जो आपका प्राइब बढ़ा उसको यह नियंत्रित करेगा अगर सारे तीन सो से उपर आपका सुगर लेवल हो गया है तो इसका सुखा हुआ पाउधे का मैस करके आप इसका प्रियोग कर सकते हैं इस तरह से खाल लिए दो ग्राव चुखा हुआ पाउधा का यह ले लिजिए दो ग् प्राइब का सुगर आपका गटते घरते आपका ठेटी आपका डिर सो लेवल पे आ जाएगा यह एकदं मुआ के द्वारा सावित किया हुआ अप्रियोग के द्वारा सिद्ध किया हुआ यह रोत डिस तुखा हुआ यह जो पाउधा देक रहे हैं आपको इसके खेर के पर इसकी मारी वालों के लिए जिनका डाइवेटिस बहुत जादे सुगर बढ़ गया है उनके लिए राम बान दवाज है जो आपको प्रकिर्थी के द्वारा ये मिला हुआ है चीजिस को आप प्रियोग मिला है प्रियोग कीजिए अब दोस्तों आपको ये सब दवाई जो तयार किया है जो कि डाइबरेटिस पेसेंट वाले दिमांड करते हैं कुछ अईरुवेदिक दवाई वाले जो डॉक्टर से हैं वह हमको प्रिस्क्रिप्शन लिखते हैं और यह यहां से ले जाते हैं यह रिशार्च सेंटर जो लखनो का आपका सी एस आई आई आर का जो स सीमप सीमप सेंटरल इंस्टिट्वीट ऑफ मेडिशनल प्रांट वाला जो है उसी मैप कैंदरी परद्योग की संधान संस्थान का वहां पे हम गए और वहां पर हमने जाके इस टीबिया पर काम किया इस टीबिया पर उनके रिसर्च कर रिसर्चर के साथ हमने साथ दिन का कोर्स कि या हमें बहुत सारी चेज़ के बारे में बतला आपको यह चैनल अच्छा लगा और जितने भी चैनल स्थाके कही हैं उसको अगर आप ने सुना होगा और अच्छा लगा होगा तो प्लेज आप इस पर कमेंट कोई भी कमेंट आप चैनल को भेज सकते हैं इसके लिए आपको चैनल सबस्क्राइब करने लिए